आज हम चंडीगढ़ के इतिहास पर बात करने जा रहे हैं। मामला चंडीगढ़ पुलिस विभाग से जुड़ा हुआ है। वर्ष 1966 में चंडीगढ़ पुलिस का गठन हुआ और उसके बाद से ही शहर की कानून व्यवस्था को चंडीगढ़ पुलिस ने बखूबी संभाला। व्यवस्था की गई कि शहर को कैसे चलाया जाए, कैसे संचालन किया जाए शहर की कानून व्यवस्था का, सुरक्षा व्यवस्था का। तो इसके लिए शहर को तीन डिवीज़न में बांटा गया, साउथ डिवीज़न, सेंट्रल डिवीज़न और ईस्ट डिवीज़न। वर्ष 1966 के बाद से अब तक शहर तीनों डिवीज़न में बटा और हर डिवीज़न में एक एक यानी कि कुल तीन डीएसपीज के कंधों पर शहर की सुरक्षा रही, कानून व्यवस्था बनी रही। हालांकि आतंक के दौर में भी ये व्यवस्था ऐसे ही चलती रही। तीनों डिवीज़न को बांटे रखा गया और अधिकारियों के नेतृत्व में जो है सभी डीएसपीज इंस्पेक्टर जो है कानून व्यवस्था और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को हर चाहे विकट से विकट परिस्थितियां भी रही हों संभालते रहे। लेकिन अब हम बात करने जा रहे हैं उस परिवर्तन की जो फिलहाल हमने आमजन से बात की, बहुत से एक्सपर्ट से बात की, बहुत लोगों से बात की जिन्होंने स्वीकारा जो यूटी पुलिस अब करने जा रही है फिलहाल इसकी कोई आवश्यकता जान नहीं पड़ती। ऐसी कोई आपदा या ऐसी कोई आपात परिस्थिति सामने नहीं है जिस कारण ये फैसला लिया जाए। मामला है यूटी पुलिस की तीन डिवीज़नों से जुड़ा हुआ कि अब वहां पर तीनों डिवीज़न में कुल तीन डीएसपी के बजाय पांच डीएसपी बिठाए जाएंगे। सेंट्रल डिवीज़न के अलावा सिर्फ सेंट्रल डिवीज़न को छोड़ दिया जाए तो साउथ डिवीज़न और ईस्ट डिवीज़न में एक एक अतिरिक्त डीएसपी को बिठाया जाएगा, यानी कि साउथ डिवीज़न में भी कुल दो डीएसपी अपना कार्यभार संभालेंगे और ईस्ट डिवीज़न में भी दो डीएसपी अपना कार्यभार संभाल सकते हैं। ऐसा चंडीगढ़ पुलिस विभाग विचार कर रहा है और इससे जुड़ी फाइल भी पंजाब के राज्यपाल एवं यूटी के प्रशासक को भेज दी गई है। उनसे स्वीकृति मिलते ही डिवीजनों में तीन डीएसपीज के बजाय पांच डीएसपीज काम करेंगे। ऐसा हुआ क्यों है? सबके मन में ये प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि ऐसा क्या ऐसी क्या परिस्थिति आन पड़ी कि ऐसा चंडीगढ़ पुलिस को फैसला लेना पड़ा। हालांकि कोई ऐसी जो है विकट परिस्थिति नहीं है। ये मामला सिर्फ दानिप्स कैडर से हाल ही में चंडीगढ़ पुलिस में नियुक्त हुए तीन डीएसपीज और एक ट्रेनी आईपीएस से जुड़ा है। ट्रेनी आईपीएस मृदुल हैं और नियाति मित्तल समेत दो अन्य डीएसपीज हैं जिन्हें यूटी पुलिस में चार्ज दिए जाने की तैयारी है। माना जा रहा है कि इन्हीं डीएसपीज और आईपीएस को यूटी पुलिस में एडजस्ट करने के लिए इस फेरबदल का फैसला लिया गया है। हालांकि आतंक के दौर में भी ये व्यवस्था ऐसे ही चलती रही, लेकिन अब केवल और केवल यही माना जा रहा है कि दानिप्स कैडर के जो अधिकारी, पुलिस अधिकारी यूटी पुलिस में शामिल हुए हैं, उन्हें कहाँ एडजस्ट किया जाए। सभी मुख्य यूनिट्स देने का विचार किया जा रहा है और साथ ही साथ ट्रेनी आईपीएस मृदुल जो हैं उन्हें आने वाले चंद दिनों में ही किसी न किसी पुलिस थाने का एसएचओ भी लगाया जा सकता है। चूंकि वो ट्रेनी डीएसपी हैं तो उनकी ये व्यवस्था में, उनके अभी ट्रेनिंग पीरियड में ये उनके जो है एसएचओ शिप काटना ज़रूरी है, तो उन्हें ज़रूर ऐसा लगाया जा सकता है। डीजीपी प्रवीर रंजन ने भी हाल ही में चंद दिन पूर्व, हम कहें कुछ ही समय, कुछ ही दिन गुजरे हैं कि यूटी पुलिस की कमान संभाली है और अब वो ऐसा फैसला ले रहे हैं जिससे पूरा जो संरचना है यूटी पुलिस विभाग की, मानिए सबसे ऊपर डीजीपी, उससे नीचे डीआईजी, उनके अधीन उनके अधीन जो हैं फिर एसएसपी यूटी कुलदीप सिंह चहल और फिर तीनों डिवीज़न के तीन डीएसपीज, जो अब अगर यूटी पुलिस के इस निर्णय पर, पर यूटी प्रशासक की तरफ से मोहर लगा दी जाती है तो पांच डीएसपी होंगे और फिर उनके नीचे पूरे शहर के सभी पुलिस थानों के थाना प्रभारी और चौकी इंचार्ज और अन्य स्टाफ। आईआरबी भी एक विंग है यूटी पुलिस का, जिसका कॉम्प्लेक्स सारंगपुर में है। ये पूरी संरचना एक बनी हुई है, लेकिन अब इस पूरी संरचना में जो बदलाव देखेंगे वो ये दिख सकता है कि आने वाले समय में शहर की तीन डिवीज़नों में से दो डिवीज़न, साउथ डिवीज़न और ईस्ट डिवीज़न में तीन डीएसपीज के बजाय जो है पांच डीएसपीज बैठेंगे, एक सेंट्रल डिवीज़न के डीएसपी को मिला करके दो और दो, दो साउथ डिवीज़न में और दो ईस्ट डिवीज़न में और एक सेंट्रल डिवीज़न में, तो पांच डीएसपीज हो जाएंगे। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, ऐसा क्या परिस्थिति आ गई है। हमने I R R T I experts जो हैं उनसे बात की, हमने आमजन से बात की, हमने विभिन्न सेक्टर्स में जो पुलिस की गतिविधियों से निरंतर जुड़े रहे हैं उन लोगों से बात की और वर्ष 1966 के बाद से चंडीगढ़ की रूपरेखा को देखते, बनते, संवरते जिन्होंने देखा है, हमने उनसे बात की, तो उन सभी का जो एक मत आया वो सामने ये आया कि ऐसी कोई यूटी पुलिस विभाग की व्यवस्था नहीं है, ऐसी कोई यहाँ पर विकट परिस्थिति नहीं है कि चंडीगढ़ के जो मूल चंडीगढ़ पुलिस विभाग की मूल संरचना से छेड़छाड़ की जाए। हालांकि आगामी दिनों में देखना होगा कि यूटी प्रशासक, पंजाब के राज्यपाल एवं यूटी प्रशासक इस पर क्या निर्णय लेते हैं। हालांकि आपको यहाँ पर बता दें कि डीजीपी प्रवीर रंजन, जो चंडीगढ़ पुलिस के डीजीपी हैं प्रवीर रंजन, उन्होंने हाल ही में जो है यूटी पुलिस का कार्यभार संभाला है और पंजाब के राज्यपाल एवं यूटी के प्रशासक भी अभी हाल ही में आए हैं। पूर्व प्रशासक वीपी सिंह बदनौर का कार्यकाल पूरा पूरा हो गया है और वो जो है यहाँ से उनको विदाई दे दी गई है और अब नए प्रशासक के हाथ में शहर की रूपरेखा, शहर का संचालन उनके हाथों में है। लेकिन देखना होगा कि वो चंडीगढ़ पुलिस विभाग के डीजीपी प्रवीर रंजन की तरफ से भेजी गई इस फाइल पर अपना क्या निर्णय देते हैं। मैं अविनाश शर्मा, Arth Parkash TV के लिए धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।